Good morning friends, welcome to my YouTube channel mathematics with Avi Garg. स्वागत है स्टूडेंट्स आप सभी का इस नए लेक्चर में। आज आप लोग पढ़ेंगे flow in tubes of uniform cross section. जो नए स्टूडेंट्स हम लोगों से जुड़े हैं, मैं आप लोगों को बता दूं स्टूडेंट्स, Viscous fluid dynamics हमने अभी करंट में स्टार्ट किया है, ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ा है। सिर्फ हमने Equation of Continuity और N S equation, Navier Stokes equation जिसे Equation of Motion भी कहते हैं, दोनों ड्राइव करी हैं, ठीक है। और Equation of Motion के कुछ सॉल्यूशंस देखे हैं, जिसमें फर्स्ट एग्जांपल लिया था हम लोगों ने flow between two parallel plates. Second example क्या था, हैगन पॉइजो फ्लो, ठीक है, ठीक है। दोनों ही आप लोगों के flow exact solution of N S equation के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अलग अलग एग्जाम्पल से हम लोगों ने एग्जैक्ट Solution देखा था, ठीक है। तो इन सभी के आप लोग लेक्चर्स ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वहाँ से, ठीक है। फिर आज आप लोगों ने स्टार्ट करा है students flow in tubes of uniform cross section. देखो Uniform Cross Section में एक छोटा सा टॉपिक नहीं है, ये बहुत बड़ा टॉपिक है। यहाँ हम काफ़ी सारे पार्ट पढ़ने वाले हैं Uniform Cross Section में। जैसा कि आप लोग देख लीजिए, circular cross-section लेंगे हम लोग, ठीक है, elliptic Cross Section, ठीक है, annual Cross Section, या फिर देख लेते हैं इक्विलेटरी ट्रायंगल Cross Section, ठीक है। इस तरह के काफ़ी सारे सेक्शन लेते हुए हम लोग पढ़ेंगे फ्लो की प्रॉपर्टीज़, ठीक है। जिस तरह से भी इक्वेशंस आएंगी आप लोग देखेंगे। तो आज स्टूडेंट्स हम लोग पहले बेसिक पढ़ लेते हैं। अगर एग्जाम में किसी भी क्रॉस सेक्शन का आ जाता है आप लोगों से तो, तो स्टार्टिंग में करना होता है बेसिक, आज हम वो कर रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, थोड़ी सी थ्योरी है पहले वो देख लीजिए। देखिए आप लोगों ने कंसिडर किया है स्टडी फ्लो। स्टडी फ्लो का मतलब है del by del T is equal to zero लेंगे हम। स्टडी का मतलब यही होता है, आप लोग जानते हैं ना स्टूडेंट्स, स्टडी फ्लो क्या होता है। एक ऐसा flow, a flow in which the properties of fluid, एक ऐसा फ्लो जिसमें फ्लूइड की प्रॉपर्टीज कांस्टेंट रहती हैं। A flow, a flow in which the properties of fluid remains constant with time. Time के रिस्पेक्ट में जहाँ प्रॉपर्टीज कांस्टेंट रहती हैं उसे हम कहते हैं स्टडी फ्लो, ठीक है। टाइम के रिस्पेक्ट में जो फ्लूइड की प्रॉपर्टीज़ हैं वो कांस्टेंट है, इसका मतलब अगर उन प्रॉपर्टीज़ का आप लोग डिफ्रेंशिएशन करते हैं टी के रिस्पेक्ट में तो वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो, ठीक है, क्योंकि वो कांस्टेंट है टी के रिस्पेक्ट में, ठीक है। टाइम के रिस्पेक्ट में हमेशा कांस्टेंट रहती है, चेंज ही नहीं हो रही, तो चेंज नहीं हो रही तो डिफ्रेंशिएशन की वैल्यू कहाँ से आएगी, डिफ्रेंशिएशन जीरो ही होना है, ठीक है। तो याद रखिए स्टडी का मतलब।
विस्कस इनकम्प्रेसिबल लेके चल रहे हैं, यहाँ कंप्रेसिबल फ्लूइड आप लोग नहीं पढ़ रहे हैं, आप लोगों का वही केस चल रहा है फर्स्ट जो हम लोगों ने लिया था थर्ड लेक्चर में। इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड आप लोग लेके चल रहे हैं विद कांस्टेंट fluid properties, ठीक है, वही केस अभी आप लोगों का चल रहा है। थर्ड लेक्चर आप लोग देख सकते हैं, थर्ड लेक्चर में मैंने आप लोगों को बताया था। Through a tube of arbitrary and uniform cross section, मैंने बताया आर्बिट्रेरी, अभी काफ़ी टाइप की क्रॉस सेक्शंस की हम ट्यूब लेंगे, उनमें स्टडी करेंगे फ्लो को, ठीक है। जेड एक्सिस जो लिया है आप लोगों ने पैरेलल है ट्यूब के जनरेटर्स के, और आपने लिया कहाँ है Z axis, direction of fluid, जहाँ पर फ्लूइड जो आप लोगों का फ्लूइड है फ्लो कर रहा है जिस डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन, मान लीजिए आप लोगों का इस तरह से Fluid Flow कर रहा है, ठीक है, तो इसी डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में क्या लिया है आपने जेड एक्सिस, ठीक है, Z axis along the direction of fluid flow. Then there is only non zero velocity component is W. U क्या है, एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी, वी क्या होता है वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी, डब्ल्यू क्या होता है जेड डायरेक्शन में वेलोसिटी। तो आप लोगों ने जेड एक्सिस कहाँ लिया है, फ्लूइड की डायरेक्शन में, जहाँ पर आप लोगों को फ्लो कर रहा है। तो इसका मतलब सिर्फ जेड एक्सिस पे जो वेलोसिटी है वही नॉन इक्वल टू जीरो होगा, एक्स और वाई डायरेक्शन में तो वेलोसिटी कंपोनेंट क्या हो जाएंगे जीरो, तो इसलिए you zero हो गया और वी जीरो हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, सिंपल हर बार की तरह हम क्या करते हैं, अभी तक हमने क्या करा है, equation of continuity, equation of motion लिखते हैं, कुछ बाउंड्री कंडीशंस की हेल्प से उन्हें रिड्यूस करते हैं। तो देखो एक कंडीशन तो आप लोगों को समझ आई, यहाँ पर एक कंडीशन और क्या है, हम लोग यहाँ पर जो एक्सटर्नल फोर्स है एब्सेंस लेके चल रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर में दोनों ही टॉपिक्स में आप लोगों ने आप लोगों ने स्टूडेंट्स यहाँ पर फ्लो क्या करे थे, जब पढ़े थे तो जो फोर्स था आप लोगों का एब्सेंट लिया था, ठीक है। इसी तरह से यहाँ भी आप लोग जो इस वाले टॉपिक में एक्सटर्नल फोर्सेज हैं उन्हें क्या लेंगे, एब्सेंट, यानी कि उनकी वैल्यू क्या होगी जीरो, ठीक है। अब एक्सटर्नल फोर्स एब्सेंट है, इसका मतलब क्या हुआ, एफ एक्स, एफ वाई और एफ जेड तीनों की वैल्यू क्या हो जानी है जीरो, ठीक है। तो ये तीन कंडीशंस याद रखिए, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, इन्हीं से आप लोग जो इक्वेशंस लिखेंगे उन्हें रिड्यूस करेंगे। तो सबसे पहले इक्वेशन लिख लेते हैं। तो देखिए equation of continuity Cartesian coordinates में क्या होती है, Equation of Continuity और Equation of Motion दोनों ही हम लोग ड्राइव कर चुके हैं, ठीक है। फर्स्ट सेकंड लेक्चर आप लोगों के इन्हीं के थे, फर्स्ट लेक्चर में ये की थी और सेकंड लेक्चर में Equation of Motion. तो देख सकते हो आप लोग, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। देखो एक चीज़ याद रखनी है यहाँ पर कि कौन से डेरिवेशन में हम कौन से कोऑर्डिनेट यूज़ कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। बच्चे यहीं कंफ्यूज हो जाते हैं और पूरा सब कुछ गलत हो जाता है मतलब एग्जाम में, क्योंकि आप यही भूल जाते हैं तो फिर डेरिवेशन में दिक्कत आती है। जो आप लोगों ने हैगन पॉइजल फ्लो पढ़ा था उसमें क्या करे थे, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स लिए थे आर थीटा जेड। बट जो आप ये क्रॉस सेक्शन वाला टॉपिक पढ़ते हैं वहाँ पर याद रखिएगा X Y Z Cartesian coordinate ले रहे हैं। एग्जाम में Equation of Continuity और Equation of Motion गड़बड़ कर देते हैं। Equation of Continuity यहाँ आप लोगों को यूज़ करनी है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में, एग्जाम में याद नहीं रहता है, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में लिख देते हैं और फिर बाद में सोचते हैं हमारा हो क्यों नहीं रहा डेरिवेशन। तो इसलिए बोलती हूँ मैं बार बार प्रैक्टिस करो इन डेरिवेशंस की, ऐसे ही नहीं होने वाला एग्जाम में, पेपर लेंदी आता है। ठीक है, तो देखो स्टार्ट करते हैं। Equation of Continuity किस तरह से लिखी जाती है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में, इस तरह से। Equation of Motion कैसे लिखी जाती है, rho d v by d t, ये वेक्टर फॉर्म में लिखी है। ये डी बाई डी टी क्या है, मटेरियल डेरिवेटिव। रो, रो क्या है आप लोगों का, density. F vector del P plus mu del square V, यहाँ पर वेक्टर फॉर्म में लिया हुआ है। ठीक है, वी की वैल्यू क्या क्या है, ये वाला वी और ये वाला वी अलग अलग है, कंफ्यूज मत होना। ये वाला वी वेक्टर है जो इसी के कंपोनेंट है, ये you we और डब्लू। ठीक है, तो इसके कंपोनेंट लिख देंगे हम लोग। ठीक है, you we और डब्लू। इसी तरह से एफ के क्या हो जाएंगे, एफ वेक्टर के F X F Y F Z. ठीक है, और बस वी वेक्टर ही यहाँ पर। तो, तो देखो मटेरियल डेरिवेटिव को भी मैंने साथ के साथ यहाँ पर इंक्लूड कर लिया है। डी बाई डी टी की वैल्यू क्या होती है, आप लोगों ने पहले भी लिखी हुई है ना, d by d t is equal to क्या लिखते हो, del by del t plus v vector dot del. तो वी वेक्टर की वैल्यू रख दी u v W, del component के साथ। डेल के क्या होते हैं वैल्यू, इसकी डेल की वैल्यू क्या होती है, del by del x plus del upon del y plus del upon del z. तो वी वेक्टर से मल्टीप्लाई हो रहा है तो वी वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया यू वी डब्ल्यू। एक्स के साथ एक्स वाला कंपोनेंट आ गया, एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी है ना, ये एक्स के साथ आ गई, इसी तरह से यहाँ। ठीक है, तो देखो डी बाई डी टी की ये वाली वैल्यू हम लोगों ने यहाँ पर यूज़ करी है। यहाँ पर आप लोग पहले एक्स कंपोनेंट लिख रहे हैं, फिर वाई, फिर जेड। तो एक्स कंपोनेंट है, इसका मतलब वी वेक्टर की जगह क्या लेना है, सिर्फ यू। ठीक है, तो देखो डी बाई डी टी की वैल्यू ये वाली यूज़ करते हुए यहाँ पर पहुँच गए, यू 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 आ गया, सिर्फ इस value d by d t की वैल्यू रखी यहाँ पर। ठीक है, is equal to F vector की जगह एफ एक्स आ गया because x component लिख रहे हैं। डेल पी, तो डेल की वैल्यू एक्स कंपोनेंट लिख रहे हो, क्या लोगे, del by del x P vector. ठीक है, पी हमेशा एज इट इज़ रहना है, इसके कोई कंपोनेंट वगैरह नहीं है। प्लस म्यू डेल स्क्वायर किस तरह से डिफाइन होता है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में, इस तरह से, ठीक है। सिलेंड्रिक कोऑर्डिनेट्स में फिर भी भूल जाते हैं, बट कार्टेशियन कोऑर्डिनेट का तो आपको स्टूडेंट्स याद होना ही चाहिए, बीएससी से पढ़ते हुए आ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होना है, डेल स्क्वायर वो वैल्यू रखी और वी वेक्टर, वी वेक्टर की जगह सिर्फ यू लेना है क्योंकि एक्स कंपोनेंट है, तो यू से मल्टीप्लाई आ गया, ठीक है। वाई कंपोनेंट लिखना है, वी वेक्टर की जगह सिर्फ वी लिखोगे, ये लिखा, क्लियर। एफ की जगह एफ वाई आ गया, रो एज इट इज़ है, माइनस डेल पी, तो डेल अपॉन डेल वाई और पी आपका एज इट इज़ रहेगा। पी क्या है, प्रेशर, ठीक है, इसे कोई कंपोनेंट कोई ना है, वेक्टर कोई ना है ये। प्लस म्यू डेल स्क्वायर, तो डेल स्क्वायर की वैल्यू तो सेम ही है, बट यहाँ पे वी वेक्टर की जगह सिर्फ वी ले लिया क्योंकि वाई कंपोनेंट है। ऐसे ही जेड लिखा है एज इट इज़, कोई दिक्कत नहीं। एफ जेड आ गया, del P upon del Z. आगे चलें, देखिए यूज़ करते हैं हम लोग जो भी कंडीशंस है उन्हें, तो इक्वेशन क्या रिड्यूस हो जाएंगी यूजिंग कंडीशंस, क्या आ जाएगा आप लोगों के पास कंडीशन यूज़ करने पर। देखिए याद तो है, अभी हम लोगों ने देखी थी, यू जीरो था, वी जीरो था, ये दोनों टर्म जीरो, यहाँ से क्या होता है del W upon del Z is equal to zero, ठीक है। Del W upon del Z is equal to zero कहाँ से आया है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट से। इक्वेशन नंबर डाल दीजिए फाइव। आगे चलते हैं, एक्स कंपोनेंट की बात करते हैं। यू जीरो है, ये term zero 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 zero, चले एब्सेंस लिए है एक्सटर्नल फोर्स, एफ एक्स का वैल्यू जीरो हो गया, यहाँ से क्या आ गया, यू जीरो है तो ये टर्म जीरो हो गया, सिर्फ क्या बचा minus del P upon del X is equal to zero, ये वाला टर्म पूरा जीरो है, तो यानी कि क्या आ गया आप लोगों के पास, माइनस को हटाओ, जीरो में भेजा, del P upon del X is equal to zero. आगे चलते हैं, वाई कंपोनेंट देखते हैं, वी की वैल्यू जीरो है, ये टर्म जीरो हो जाती है, एफ वाई जीरो है, del P upon del Y, V की वैल्यू जीरो होने से ये टर्म वैनिश हो जाएगी, तो minus del P upon del Y is equal to क्या आ जाएगा जीरो, यानी कि del P upon del Y is equal to zero. Equation number seventh, eighth पे आई, फोर्थ पे आइए, डब्लू की वैल्यू यहाँ जीरो नहीं है, क्लियर, तो ये वाली वैल्यू जीरो होगी, ये वाली वैल्यू जीरो होगी, बट ये वाली वैल्यू आएगी, ये वैल्यू भी जीरो होगी क्योंकि स्टडी फ्लो है, del by del T is equal to zero है, ठीक है, तो del W upon del T भी जीरो ही आना है, तो rho W del W upon del Z. Equation fourth क्या इंप्लाई कर रही है, rho W del W upon del Z is equal to F Z zero है, minus del P upon del Z आ जाएगा, plus mu यहाँ से क्या आ जाएगा बताइए, अरे डब्लू तो जीरो है ही नहीं, तो ये टर्म आप लोगों का एज इट इज़ आ जाएगा। ठीक है, क्या del W upon del x square plus del square W del y square plus del square W upon del z square. Equation fifth को अगर देखें तो del W upon del z equal to zero है, तो ये वैल्यू ज़ीरो हो गई, ये वैल्यू ज़ीरो हो गई, क्या बचेगा, सिर्फ ये वाली टर्म और ये वाली टर्म। ठीक है, तो लिख देते हैं, आप लोगों के पास क्या आ जाएगा, देखिए minus del P upon del z plus mu del W del square W upon del x square plus del square W upon del y square, ये ज़ीरो ये ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, del two W upon del x square plus del two W upon del y square mu, इस टर्म को इधर ही रहने दो, इस माइनस वाली टर्म को इधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा पॉजिटिव। ठीक है, ये term as it is is equal to del P upon del z, ये एज इट इज़ लिख देंगे। अब एक चीज़ देखो, यहाँ से पी आप लोगों का, पी को अगर डिफ्रेंशिएट करा एक्स के रेस्पेक्ट में तो जीरो आ रहा है, इसका मतलब पी एक्स का फंक्शन है ही नहीं। ठीक है, यहाँ से देखो, इसका मतलब पी वाई का फंक्शन नहीं है, फंक्शन वाई का नहीं है तभी तो डिफ्रेंशिएट करने पर वैल्यू ज़ीरो आती है। ठीक है, तो यहाँ पर एक्स का फंक्शन नहीं है, पी वाई का भी नहीं है, तो इसका मतलब पी केवल जेड का फंक्शन है। पी केवल किसका फंक्शन है, जेड का। जब पी केवल जेड का फंक्शन है तो जब हम del P upon del z लिख रहे हैं तो ये तो गलत लिख रहे हैं, जब है ही केवल एक वेरिएबल का फंक्शन तो पार्शियल डिफरेंशिएशन की क्या ज़रूरत है, टोटल डेरिवेटिव में चेंज हो जाएगा ये, तो यानी कि यहाँ पर minus del P upon del z, ये क्या हो जाएगा, D P upon D Z. ठीक है, इसी तरह से अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो क्या है, यहाँ पर देखने पर हमें समझ आ रहा है कि जो W है ना ये Z का फंक्शन नहीं है, इसका मतलब जो ये W है X और Y का फंक्शन है। क्या यहाँ पर W के लिए आप लोग चेंजेस कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि ये दो वेरिएबल का फंक्शन है, दो या फिर दो से ज़्यादा वेरिएबल आते हैं तभी तो पार्शियल डिफरेंशिएशन करते हैं। अगर सिंगल का होता है इसकी तरह तो टोटल में चेंज हो जाता। तो क्या आ जाएगा, देखिए इक्वेशन फाइव का इम्प्लाइज कर रही है आप लोगों के एक्स और वाई का फंक्शन है, तो यानी कि W is equal to W x comma y, और सिक्स और सेवन इम्प्लाइज कर रही है पी किसका फंक्शन है, केवल जेड का। तो ये पार्शियल डिफरेंशिएशन टोटल डेरिवेशन में चेंज हो गया और ये आप लोगों के पास एज इट इज़. ठीक है, अब देखो यहाँ पर क्या समझ आ रहा है, ये केवल किसका फंक्शन है, L H S. L H S केवल फंक्शन दिख रहा है आप लोगों को जेड का, यहाँ आर एच एस फंक्शन दिख रहा है एक्स और वाई का। तो इस इक्वेशन की यहाँ केवल जेड का फंक्शन है, यहाँ एक्स और वाई का फंक्शन है, तो इस इक्वेशन की कंसिस्टेंसी के लिए, इस इक्वेशन की एग्जिस्टेंस के लिए इन्हें क्या होना पड़ेगा, कांस्टेंट। ठीक है, देखिए यही लिखा है इक्वेशन की कंसिस्टेंसी के लिए, इक्वेशन नंबर नाइन की, इक्वेशन नंबर एट है, ठीक है। इक्वेशन नंबर नाइन की कंसिस्टेंसी के लिए इसे होना पड़ेगा एक कांस्टेंट, और इसे हम मान रहे हैं students D P upon D Z को मान रहे हैं माइनस पी, ये कांस्टेंट है, ये स्मॉल पी है, ये कैपिटल पी है, भूल मत जाना माइनस पी है। एग्जाम में यही गलती हो जाती है, सिर्फ पी लिखते हैं हम लोग। क्लियर? ये चीज़ ऐसे समझ नहीं आ रही तो देखो ऐसे समझो, यहाँ पर दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर दो जेड के रेस्पेक्ट में। यदि इक्वेशन नाइन को डिफ्रेंशिएट करते हैं विद रेस्पेक्ट टू जेड, क्या आ जाएगा, ध्यान से देखिएगा, आप लोगों के पास म्यू को इस साइड भेज दो तो one upon mu del by del Z और D P by D Z, ठीक है, जेड के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट is equal to यहाँ क्या आएगा डेल बाय डेल जेड, ये ब्रैकेट आ जाएगा कंप्लीट, ठीक है। तो दोनों के साथ अलग अलग लिख देते हैं, del W upon del two W upon del X square plus del by del Z del two W upon del Y square, ठीक है। यहाँ पर क्या समझ आ रहा है कि W को डिफ्रेंशिएट करना है दो बार तो x के रिस्पेक्ट में और एक बार z के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पर पहले किसी के भी रिस्पेक्ट में कर लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। क्या आ जाएगा del square by del X square, X के रिस्पेक्ट में हम लोग बाद में करेंगे, पहले कर रहे हैं जेड के रिस्पेक्ट में, ठीक है। मैथमेटिक्स में आप लोग पढ़ते थे जब बीएससी में पढ़ा होगा आप लोगों ने स्टूडेंट्स कि यहाँ पर ऐसे चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। Del F upon del X del Y, आप लोगों ने ऐसे कुछ पढ़ा होगा ना, del two F del X del Y not equal to del two F del Y del X, यानी कि एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में अगर अलग डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, पहले वाई और फिर एक्स, या फिर पहले एक्स और फिर वाई, कुछ ऐसा कर रहे हैं तो वो इक्वल नहीं आता है, ठीक है, इन जनरल। बट ये जो यहाँ पर आप लोग पढ़ रहे हैं, यहाँ पर इससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर इक्वल ही आएगा, ठीक है। विस्कस में हम लोग ऐसा कुछ discuss नहीं कर रहे हैं। प्लस इसी तरह से यहाँ पर कर लिया। इक्वेशन फाइव में देखो del W upon del Z की वैल्यू हम लोगों ने ज़ीरो निकाली थी, तो ये इक्वल टू क्या आ गया ज़ीरो। यहाँ से क्या आ गया, म्यू को तो इधर भेज दो, क्या आ गया यहाँ से del upon del Z D P upon D Z is equal to zero आ रहा है। जेड के रेस्पेक्ट में इस टर्म का डिफ्रेंशिएट करा तो वैल्यू ज़ीरो आ रहा है, इसका मतलब ये जो टर्म है कांस्टेंट है, कांस्टेंट टर्म का डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो आता है। D P upon D Z क्या है, एक कांस्टेंट। यही मैंने यहाँ कहा है और कुछ भी गलती नहीं करी मैंने। समझ आ गया, इस तरह से समझ लो। चले आगे देखो, यहाँ पर हम लोगों ने नेगेटिव साइन लगाया तो शो क्या कर रहा है, तो यहाँ पर नेगेटिव साइन शो कर रहा है आप लोगों का, जैसे जैसे जेड है जो आप लोगों का इंक्रीज होगा वैसे वैसे पी जो है वो डिक्रीज होगा। क्लियर, और कुछ शो नहीं कर रहे नेगेटिव साइन। तो आप लोगों के पास क्या आ जाएगा, D P upon D Z की जगह माइनस पी रखेंगे इक्वेशन में। देखिए ठीक है, जेड इंक्रीज होगा तो पी जो है वो डिक्रीज होगा, ये नेगेटिव साइन शो कर रहा है। यहाँ पर माइनस पी वैल्यू रखी और म्यू को डिवाइड में भेज दिया, तो क्या आ गया इक्वेशन नाइन से ये वाली टर्म। क्लियर। देखो अगर यहाँ पर इस इक्वेशन को डाल दीजिए टेंथ, अगर यहाँ पर आप लोग एक बाउंड्री कंडीशन लगा लेते हैं कि जो भी जिस भी क्रॉस सेक्शन की आप लोग ट्यूब ले रहे हो, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, जिस भी क्रॉस सेक्शन की आप लोग ट्यूब ले रहे हो उसकी वॉल पर यानी कि उसकी सरफेस पर W की वैल्यू ज़ीरो है। इस बाउंड्री कंडीशन को अगर हम ले लेते हैं इस इक्वेशन के साथ, तो ये आप लोगों की कहलाती है, ये इक्वेशन आप लोगों की कहलाती है Poisson equation with this boundary condition कि सरफेस पे ट्यूब की W की वैल्यू ज़ीरो होगी। ठीक है, समझ आया। ये कहलाएगी आप लोगों की Poisson equation in two D. Two D है, आप लोग देख सकते हो एक्स और वाई है केवल। क्लियर, ठीक है। अब एक इक्वेशन है तो इसका Solution भी होगा। तो स्टूडेंट्स इस फॉर्म में इसे सॉल्व करना डिफिकल्ट है थोड़ा सा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोगों ने एक एजम्पशन लिया है, इस W की वैल्यू को डिफाइन किया है, उस जो हमने डिफाइन करा है उसकी हेल्प से हम लोग इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। इस फॉर्म में इसे सॉल्व करना डिफिकल्ट है, इसलिए आप लोगों ने एक एजम्पशन लिया है क्या कि W is equal to लिया है psi minus P upon four mu x square plus y square. ठीक है, देखो क्या कह रही हूँ मैं, देखिए बाउंड्री कंडीशन कौन सी कि सरफेस पे ट्यूब की W बराबर जीरो होगा, इक्वेशन टेन कहलाएगी आप लोगों की Poisson equation in two D. ठीक है, और जो इसका Solution है वो डिफिकल्ट है इस केस में निकालना, तो हम लोगों ने एक एग्जाम्पशन लिया है। ठीक है, इस फॉर्म में निकालना डिफिकल्ट है Solution, तो इसलिए एक एग्जाम्पशन लिया कि W is equal to होगा psi minus P upon four mu x square plus y square. ठीक है, अब इसकी हेल्प से इसकी वैल्यू W की वैल्यू रखकर हम इक्वेशन टेन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, यहाँ पर पहले डिफ्रेंशिएट करिए partially with respect to x and y. क्या आ जाएगा, पहले x के रेस्पेक्ट में कर लेते हैं, तो del W upon del x is equal to psi का क्या हो जाएगा, del psi upon del x minus P upon four mu. Partially कर रहे हो तो y as a constant behave करेगा, जब x के रेस्पेक्ट में करोगे तो इसका तो ज़ीरो हो जाएगा, कांस्टेंट की तरह बिहेव करेगा तो एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स। ठीक है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ये आ गया del psi upon del x minus P upon two mu और ब्रैकेट में आप लोगों का एक्स। एक बार और कर देते हैं तो क्या, सॉरी एक्स के रिस्पेक्ट में ही del two W upon del x square क्या आ जाएगा, Del two psi upon del x square minus P upon two mu, x का क्या हो गया वन, ठीक है। इसी तरह से मुझे बताओ del W upon del Y के, तो क्या होगा del psi upon del Y minus P upon four mu, यहाँ क्या होगा टू वाई, इसी तरह से टू से फोर कैंसिल आउट होके क्या दे देगा, डायरेक्ट टू लिख लेते हैं, ब्रैकेट में क्या आ जाएगा वाई, ठीक है। Del two W upon del Y square क्या हो जाएगा, del two psi upon del Y square minus Y का one P upon two mu, ठीक है। अब इक्वेशन टेन में सब्स्टिट्यूशन कीजिए इस वैल्यू को, इसे डाल देते हैं इलेवन, तो इक्वेशन टेन और इक्वेशन इलेवन से क्या आ जाएगा आप लोगों के पास, क्या था del two W upon del x square plus del two W upon del Y square, ठीक है। एल एच एस में यही था, दोनों की वैल्यू है, ऐड कर देते हैं, क्या आ जाएगा देखो del two psi upon del x square plus del two psi upon del Y square, ठीक है, minus P upon two mu minus P upon two mu minus half minus half हो गया माइनस वन, तो minus P upon mu is equal to में क्या था आप लोगों के पास, इक्वेशन टेन में क्या था माइनस पी अपॉन म्यू, तो रख देते हैं माइनस पी अपॉन म्यू, ठीक है, minus P upon mu minus P upon mu cancel out होके आपको दे देंगे del two psi upon del x square plus del two psi upon del Y square is equal to zero. समझ आया? इस इक्वेशन को हम लोग सोल्व करेंगे। अब इसकी बाउंड्री कंडीशन क्या आ जाएगी, इक्वेशन टेन के लिए बाउंड्री कंडीशन क्या थी, W is equal to zero, ठीक है, तो इसके लिए बाउंड्री कंडीशन क्या आएगी, निकाल दो, ये रहा ना, यहाँ से W की वैल्यू जीरो रखोगे तो साई की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसको इस साइड भेज दो, P upon four mu x square plus Y square. तो ये equation with boundary condition, with boundary condition क्या, psi is equal to P upon four mu x square plus Y square, ठीक है। कहाँ पर साई की वैल्यू कहाँ पर है, on the surface of the tube, surface of the tube. W बराबर जीरो सरफेस पे तो था ट्यूब की, तो साई की वैल्यू सरफेस पर है, ठीक है। इक्वेशन बारह आप लोगों की क्या कहलाती है, ये कहलाती है आप लोगों की एक Laplace equation. इक्वेशन बारह क्या है, Laplace equation. क्लियर? तो इक्वेशन बारह is a Laplace equation with boundary condition psi is equal to P upon four mu x square plus Y square, ठीक है। स्टूडेंट्स आप लोग इसी के, इसी इक्वेशन के Solution फाइंड आउट करेंगे अलग अलग Cross Section में, ठीक है। लिख देते हैं इक्वेशन बारह के ही आप लोग अब discuss करने वाले हैं कुछ Solution. जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया अलग अलग Cross Section लेंगे। फर्स्ट आप लोग लेंगे student circular cross section, second हम लोग लेंगे annual Cross Section, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर्स में इन्हें discuss करते हैं, इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक बहुत ज़्यादा, मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ। जैसा कि जब जब ये एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है, जिस भी ईयर में मैं आप लोगों को Cross Section जब पढ़ाऊँगी उसी वक्त बताती जाऊँगी। Clear? So thank you students, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और अच्छे टॉपिक्स के साथ। यहाँ पर आप लोग क्या discuss करेंगे नेक्स्ट में, क्रॉस सेक्शंस अलग अलग। Thank you.